सवापती जी मेरा मेडिल स्पीच है तो कितना सा मैं मिलेगा मैं जानना चाहता हूँ सवापती जी मैं अपनी पार्टी का अभार वेक करना चाहता हूँ कि इस विशेय पे मुझे बोलने का समय दिया इसलिए भी अभार वेक करना चाहता हूँ कि SPG सुरक्षा में मैं 11 साल रहा हूँ इसलिए उसमें 1990 से लेकर 2001 तक कैसा काम हुआ कैसा हुआ उसके बारे में कुछ कह सकता हूँ सबसे पहले मैं जो क्यों बना SPG Act आप सब जानते हैं अभी तनखा जी ने भी बताया कि इंद्रा जी के हत्या के बाद ये महसूस हुआ कि प्रधान मंत्री की सुरक्षा के लिए एक विशेश सुरक्षा बल होना चाहिए जिसका गठन 85 में हुआ और पारलेमेंट के Act से 88 में वो अस्तित्तों में आया मैं अपने मित्र से जानना चाहूँगा बार बार आप कह रहे हैं कि उसमें उसके बाद क्यों नहीं जब कॉंग्रेस पार्टी हट गए और राजीव गांधी जी इस देश के प्रधान मंत्री नहीं थे तो उनको शुरक्षा क्यों नहीं दी गई मैं इंसे जानना चाहता हूँ क्यों नहीं दी गई 88 में जब ये Act बना तो आपने क्यों नहीं उसमें रखा कि X PM को भी मिलेगा ये आप से मैं जानना चाहूँगा बड़ा साधरन सा सवाल है आप से कि जब 88 में एक्ट बना जाए लेकिन मैं जानता हूँ किस तरह आप लोग काम करते हैं उस समय आप लोग 415 सदस्यों के धमंड में थे तो उस समय आप लोग ने नहीं सोचा कि किसी और पूरप्रदान की मंत्री के बारे में सोचा जाए मैं वानता हूँ कि ये बहुत दुखत घटना हुई 91 में राजीव गांदी जी के लेकिन अगर उस समय सोचा गया होता तो ये घटना नहीं होती उसके बाद मैं कहना चाहूंगा कि कई अमेंडमेंट लाए गया फिर मैं इस बात को दोराना चाहता हूँ उसके बाद 91 में एमेंडमेंडमेंड लाए गया 94 में लाए गया 99 में लाए गया 2003 में लाए गया और फिर से मानि ग्रेया मंतरी जी एक एमेंडमेंडमेंड लेके आए मेरा तो ये मानना है कि जो चारों एमेंडमेंडमेंड बीच में लाए गये थे ये गलत थे जो पहला बिल था वही ठीक था कि सिर्फ सुरक्षा प्रधानमंत्री जी को मिलनी चाहिए ऐसी special act और एक सुरक्षा जो बस प्रधानमंत्री के लिए होना चाहिए और किसी ex-prime minister या किसी और के लिए नहीं होनी चाहिए मेरा ये मानना मेरे वक्तिकत ये विचार है कि बिस ऐसा एक संगटन होना चाहिए एक संग होना चाहिए एक ग्रुप होना चाहिए जो प्रधानमंत्री को सुरक्षा दे मैं ये भी मानता हूँ कि जो पूर प्रधानमंत्री है उनके लिए एक अलग सुरक्षा बल बना दिया जाए इसमें क्या बात है CRPF में अगर अगर ग्रेया मंत्री जी ने कहा उसी में एक ऐसा बल बना दिया जाए जो पूर प्रधान मंत्री को इस रख्षा था मैं ये कहता हूँ कि ऐसा हमेशा होना ये मैं मानता हूँ मेरा वेक्तिकत विचार है कि ऐसा बल होना चाहिए जो प्रधान मंत्री को बस दे मैं आप CRPF chair को देखकर बात करें प्लीज प्लीज आप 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 याज़त नहीं है बीच में आप हस्तक्षपने करें मैं सदस्ति नहीं हूँ आप chair को एड्रेस करें मैं सदस्ति की मैं समाच सकता हूँ क्यों इतने तेजित हो रहे है मैं मैं तो अभार्वेक करना चाहूँगा 91 में जो amendment हुआ उसके बाद मुझे शुरक्षा मिली और जो मुझे शुरक्षा की ज़रुवत नहीं थी लेकि मुझे बहुत अच्छा लगा मैं 22 साल का नौजवान था मेरे साथ सुरक्षा कर्मी चलते थे एरपोर्ट पे मैं जाता था तो मेरे साथ मैं गाड़ी के साथ प्लेन तक जाता था सब सभापती जी गाड़ी के साथ मैं जाता था मैं और मुझे कहीं भी मैं जाओं अगर किसी और जगह तो मेरे पहले मेरी बुलेट प्रूफ कार वहां रहती तो मुझे तो मैं आपका अभारवेक करना चाहता हूं मैं आपके बारे में कुछ नहीं कहा रहा हूं मेरे साथ चलती थी कई लोग तो मेरे साथ मेरा आटोग्राफ लेते थे मैं कुछ नहीं था तब भी आप उस समय मेरा सोचिए कि ऐसा ऐसे सुरक्षा में रहकर मुझे ऐसा लगता था कि मैं अभी कुछ हूं जबकि मैं कुछ नहीं था लेकिन मुझे लगता था सुरक्षा की सुरक्षा की वेशर से मुझे यसा लगता था कि मैं कुछ हूँ मैं बहुत कुछ हूँ मैं यह कहता हूँ मेरे को लगता था कि कमाले भई मैं उसी बीच एक बार मदरास गया मैं चिन्ना गया और उस समयib पिता जी ने जब प्रधान मंत्री थे डीम के सरकार को बगास किया था तो मुझे ये लगा कि मैं उत्रा वहाँ पर तो ऐसी सुरक्षा तो मैंने देखी नहीं दस-पंद्रे गाडियां मेरे साथ और जितने दिन में रहा मुझे ऐसा लगा कि मैं खुद प्रधान मंत्री हूँ देश का मुझे ऐसा लगा मैं सच बतार हूँ मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ मुझे ऐसा लगा कि मैं इस देश का प्रधानमंत्री हूँ तभी तो बंगे आपके मुँवे घीशक कर BJP में मैं बन चकता हूँ उधार रहूँगा तो कभी नहीं बन चकता हूँ BJP मैं यहीं बात मैं यहीं कहना चाहता हूँ जो सबको सुरक्षा चाहिए सबको बड़ी अच्छी लगती ही सुरक्षा मुझे भी लगती है मैं तो बार बार यह बात कहता हूँ मैं 2001 से मैं सुरक्षा कर्मीरी रखता हूँ जब से सांसब दना हूँ एक यूपी पुलिस मुझे जरूर देती है उसको भी मैंने साधी वर्दी में करा दिया है लेकिन अब मुझे लगता है जब मेरे से लोग कहते हैं कि निरे जी आप बड़े हलके हो गए हैं मैं ये बात जरूर कहना चाहूंगा इस समय क्योंकि मैं ये मानता हूं कि आज समाज भी चाहता कि हमारे साथ कुछ लोग चलें कुछ गाड़ियां चलें उसके मैं खिलाफ हूं और हमारी पार्टी खिलाफ है उसकी इसलिए जो एंटाइटलमेंट का सवाल है मैं यह मानता हूँ कि क्यों ने अगर मैं SPG cover में भी हूँ तो मेरी क्यों नी सुरक्षा मेरी security check होना चाहिए मुझे तो आशर होता था बुज़र्ग लोग लाइन में लगे हुआ है और मैं कभी security check में 11 साल में गया ही नी उस समय मेरे साथ एक सुरक्षा कर भी जाता था पिस्तॉल के साथ plane में 9 11 के पहले की एक हटना मैं उसके पहले था एक व्यक्ति जाता था तो मुझे क्यों नहीं लगेगा कि मैं कोई व्यक्ति हूँ और ऐसा जो मैं जानता हूँ जो मैं SPG cover में रहते हूं उनको ये लगता है क कि हां हम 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 इस देश के प्रधामंत्री हैं और कोई विशेश्ट व्यक्ति हैं कि सबको लगता है इसी नहीं तो चाह रहा है इसी तो चाह रहा है मैं यह नहीं कह रहा हूं मैं अपनी बात कह रहा हूं मैं यही मैं क्यों क्यों नहीं सुरक्षा चेक होना चाहिए हमारा क्य जो हम चाहते हैं VIP culture, ये नौजवान इस चीज को पसंद नहीं करता है, कि आप चले जाएं और कोई और लाइन में खड़ा है, आप चले जाएं, सीधे चले जाएं, security आपके देखते रहें, आप लाइन में खड़े हैं, सौ लोग खड़े हैं, तब भी आप खड़े हैं, लेक तो कह रहें VIP culture, और जो मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं सोचता था, लिकिन जब आदनी को रक्षा मिली हो, तो क्या सोचेगा, कितना पैसा खर्चोता होगा मेरे उपर, जब मैं, कभी-कभी मेरी माता जी, अम्मा मेरी मैं कहता था, और मेरे बड़े भाई, और मैं एक साथ च रहे है, सर, नौ गाड़ियां और दिल्ली पुलिस के साथ 14-15 गाड़ी चलती थी, तो मुझे मैं उसको सोचता था, लेकिन मेरे को इतनी अच्छा लगता था, कि मैं कभी बोला नहीं इस बारे में, कितना पैसा खर्च होता होगा इसमें, जिसकी कोई जरुवत नहीं, किसी चीज की जरुवत इसका पैसा खर्च करना, देश का जो वेर्थ पैसा खर्च हम लोग कर रहे हैं, अगर वो क्या जरुवत है, कोई प्लेन जाता है, प्लेन से आपकी गाड़ियां जाती है, एडवान सिक्योर्टी जाती है, मेरे जैसे वेक्ती के लिए उसकी जरुवत नह गई है अभी, मैं चाहूंगा कि उसकी जाच हो, और जो उसके लिए दोशियों उनको दंडित किया जाए, लेकिन और उनकी सुरक्षा बला दी जाए, अगर वहाँ दस लोग है, तो बीस लोग कर दिये जाए, लेकिन एस्पी ही सुरक्षा क्यों चाहिए, इसका मुझे आज ही क्यों हो रहा है, वीपी सिंगी जी की सुरक्षा हटी, आएके गुज्राल जी की सुरक्षा हटी, नरेश जी यहां बैठे है, उनको भी मिली थी, देवे गोडा जी की हटी, आदर्नी मनमौन सिंग जी की हटी, जो अभी सदस हैं, तब तो किसी नहीं नहीं बोला, कि आपको सुरक्षा दी जा रही है, ग्रेह मंत्री जी ने बार बार ये बात कही है, कि आपको पूरी सुरक्षा दी जाएगी, एडवांस में लोग जाएंगे, आपको एंबिलेंस रहेगी, आपको और, मैं ने सुन, मैं दूसरे सदन में एक मानिय सांसा दी जी ने कहा, कई लो कि मैं पूछना चाहता हूं ऐसी कोई घटना हुई मैं जाना अपनी अपनी नॉलिज के लिए पूछ सकता मैं अगर अगर आपको इसने के लिए अपनी जानकारी के लिए अगर आपको गलत लग रहा है आप किर्पया किर्पया आप बोलो बोलो किर्पया पसंद नहीं होने चाहिए थी सताधारी दल के सदस्य की तरह से क्या चाहते हैं आप दो बरीदान और दो शहादत हुई हैं क्या बोल रहा है किर्पया सांती रखें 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 किर्पया रिकॉर्ट पर नहीं जाएग चाहता है तो मैं खुछ कुछ चीज़े बताना चाहता है जो मैंने देखा इन ग्यारा सालों में आप बोले चेर के एड्रोस करें किर पर प्लीज मैं यह जानना चाहता हूं कि मैंने जो ग्यारा साल में देखा जब जब पिता जी के सर ऐसी बोलते रहेंगे तो मैं आप चेर क जब एक व्यक्ति की सुरक्षा कर रहे थे, जब राजीर जी की सुरक्षा कर रहे थे, जिस प्रकार के सुरक्षा कर्मी उसमें थे, जितनी ट्रेनिंग उनको मिलती थी, वो ट्रेनिंग बाद के जो और लोग इखटे होता है उसमें नहीं मिल रही थी, मुझे खुद बताया SPG के अधिकारी हमको बोल रहे थे कि मैं ये बोल रहा था कि उन्होंने खुद मुझे बताया कि पहले अगर 100 लोग अपलाई करते थे SPG के में आने के लिए तो उसमें से 5-10 लोग उसमें से चिन्नित किये जाते थे जो SPG फोर्स में आते थे और वही 2000 आते आते तक ऐसा हो गया कि 100 लोग अगर आते थे तो उसमें से 70-80 लोग लिए जाते थे यह क्यों कि संख्या बढ़ती गई लोग आते गए लोगों की जरुद पढ़ती गई वैसी ट्रेनिंग उनको नहीं दे पाई जो आपको चाहिए SPG को ट्रेनिंग मिलनी चाहिए तो मेरा यही मानना है कि मैं यही चाहता था मैं यही कह रहा हूँ कि ऐसे लोगों को अगर एक भारत देश के प्रधानमंत्री जो मानी प्रधानमंत्री आज आदर्णी नरेंद मोदी जी ऐसे कदम उठा रहे हैं आप बोले आप प्लीज ने सर ऐसे कमेंट होंगे तो बोलना बड़ा मुश्कुल हो जाता है मैं जबाब देने मुझे जबाब देनी कि सर मैं आप चेर को एड्रेस के रहे हैं यह मैं यह कह रहा हूं कि मानी प्रधानमंत्री जी ने ऐसे कदम उठाएं जिससे ना केवल देश में कुछ लोग परेशान हैं और विदेशों हमारे प्रड़ोसी देशों में ऐसे लोग हैं जो परेशान हैं इन चीजों से जो शुरक्शा उनकी अच्छी स्दर है शुरक्शा होनी चाहिए वो नहीं हो सकती अगर एक अच्छी ट्रेनिंग उनको नहीं मिलेगे तो उसमें कमी रह जाएगी सुरक्शा में तो ये बहुत सही कदम है मैं तो मानता है मैंने फिर पहले भी कहा कि जो 88 का जो एक्ट था वही होना चाहिए कि बिस सिर्फ प्रधानमंत्री को सुरक्षा मिलनी चाहिए मैं इसका समर्थन करता हूँ मैं फिर से बदाई देना चाहूँगा मानि ग्रह मंत्री जी को कि आपने ये एक लाया और सभी सदस्यों से आगरे करूँगा कि उस सरसम्मत्री से पारित कराएं धन्यवाद निरे